आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको स्प्रिंग रोल शीट्स बनाना सिखाऊंगी और उसके लिए जो इंग्रेडियेंट्स होंगे वो है मैदा, कॉर्ण फ्लोर, ओल, नमक अब इसका प्रोसेजर स्टार्ट करते हैं अब हम इसका आटा लगाएंगे पहले मैदा डालेंगे कॉर्ण फ्लोर, कॉर्ण फ्लोर इसली डालें क्रिस्पनेस के लिए नमक, ओल, इस सारी चीजों को मिक्स करेंगे अभी सारी चीजे मिक्स करने के बाद हलका गरम पानी लेंगे और उससे यह आटा लगाएंगे और हम सॉफ्ट डो इसका लगाएंगे हम इसका एकदम सॉफ्ट डो कर लिया है और अब हम इसको 10 से 12 मिनिट के लिए रेस्ट पर छोड़ेगे अब इसको रेस्ट किये हुए 12 से 12 मिनिट हो चुके हैं अब हम इसके पेड़े बनाएंगे ऐसे ही मैं सारे पेड़े बना के रख लूगे हम ये पेड़े को बेलेंगे और पतला बेलेंगे जितना पतला हो सके इसे करेंगे अब हम दूसरी शीट बनाएंगे थोड़ा मैदा डिस्ट करेंगे कोई पतला बेलेंगे अब इसको फिर से हम तब ये पे पकाएंगे ऐसे ही मैं बाकी की सारी शीट बना लूँगी अब सारी स्प्रिंग रोल शीट तयार है आप ये जो शीट हैं इन शीट से आप समोसा बना सकते हैं और पफ्स बना सकते हैं और इन शीट को हम 4-5 दिन तक अराम से जिप्रिकलोग बैग है ये इसमें हम रख सकते हैं इसमें ये खराब नहीं होंगी और आप मेरी रेसिपी को फोलो कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना थेंक्यू सो मच और मेरी रेसिपी के समय सब्सक्राइब करना